हैलो बच्चों, कैसे हो? बढ़िया? आप बढ़िया तो मैं भी बढ़िया। तो देखो बच्चों, आज हमें क्या पढ़ाई करनी है। आज है बेटे हमारे पास class 11th का यूनिट नंबर चार का वीडियो नंबर छत्तीस। तो बेटे ये यूनिट नंबर चार का छत्तीसवां वीडियो है और इससे पहले पैंतीस वीडियो आपको प्लेलिस्ट में भी मिल जाएंगे, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगे और कुछ समय बाद आई बटन में भी लिंक आ जाएगा, जहां आप यूनिट नंबर चार को पूरा पढ़ सकते हो, समझ सकते हो और अपने सुंदर से नोट्स बना सकते हो, जो एग्जाम में आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। इसी के साथ साथ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ नोट्स का लिंक भी मिल जाएगा और आप पीडीएफ नोट्स के लिए टेलीग्राम पर भी सर्च कर सकते हो kmd saharanpur। तो देखते हैं आज का हमारा टारगेट क्या है। आज बेटे हमें पढ़ना है आण्विक कक्षक सिद्धांत, जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं molecular orbital theory या शॉर्ट में हम लिखते हैं MOT। तो आज हमें आण्विक कक्षक सिद्धांत पढ़ना है या molecular orbital theory पढ़ना है, या आप इंग्लिश में इसे कह सकते हो MOT पढ़ना है। और ये इंपॉर्टेंट है, देखो लिखा हुआ है ना इंपॉर्टेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे समझना बहुत ज़रूरी है और सब बच्चे बिल्कुल ध्यान से समझेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन हमारे दिमाग में आता है कि सर आण्विक कक्षक सिद्धांत किस वैज्ञानिक ने दिया था? तो सबसे पहले तो आपको ध्यान रखना है कि आण्विक कक्षक सिद्धांत देने वाले दो वैज्ञानिक थे, एक तो हुंड और एक मुलिकन। तो दो वैज्ञानिकों का नाम आप याद रखोगे, एक तो हुंड का नाम याद रखोगे और एक मुलिकन का। इन दो वैज्ञानिकों ने दिया था आण्विक कक्षक सिद्धांत। अब दूसरा क्वेश्चन आता है कि सर आण्विक कक्षक सिद्धांत किस लिए दिया गया था, मतलब इसके देने का क्या कारण था, इसका कारण पता क्या था? देखो आपको पता है कि जब दो परमाणु आपस में जुड़ते हैं या संयोग करते हैं तो उनके बीच में बंध बनता है। क्या बनता है? बंध। और बंध बनने का कारण क्या है और किस प्रकार बंध बनता है? जब दो परमाणु आपस में संयोग करते हैं तो अणु बनता है, दो या दो से अधिक परमाणु संयोग करेंगे तो भी अणु ही बनेगा। तो अणुओं के बनते समय इलेक्ट्रॉनों की क्या व्यवस्था होती है? अणुओं के बनते समय जब दो या दो से अधिक परमाणु आपस में जुड़ते हैं तो अणु बनता है, और अणुओं के बनते समय इलेक्ट्रॉनों का क्या होता है हमें इस बात का तो पता है। हमें इस बात का तो पता है कि मान लो आपके पास कोई परमाणु है, देखो इस बात का तो आपको पता है कि मान लो आपके पास कोई परमाणु है और परमाणु के बिल्कुल बीच में क्या होता है? नाभिक। परमाणु के बिल्कुल बीच में नाभिक होता है, सबको पता है एक परमाणु में एक नाभिक होता है। और नाभिक के चारों तरफ होती हैं कक्षा, कक्षा कह दो आप या ऑर्बिट्स कह दो या कोश कह दो। और कक्षा के अंदर होते हैं उपकोश, जिन्हें आप कहते हो एस पी डी एफ। ये परमाणु की बात कर रहे हैं हम। और उपकोश के अंदर होते हैं कक्षक। उपकोश के अंदर क्या होते हैं? कक्षक। जैसे आपको पता है कि एस उपकोश में एक कक्षक होता है और पी में तीन कक्षक होते हैं, डी में पांच कक्षक होते हैं और एफ में होते हैं सात कक्षक। और कक्षक के अंदर होते हैं इलेक्ट्रॉन। ये व्यवस्था आपने अब तक सीखी है परमाणु के बारे में। आपने सीखा है कि परमाणु के बीच में नाभिक, नाभिक के चारों तरफ कक्षा, कक्षा के अंदर उपकोश। भाई कक्षाओं को आप किससे लिखते हो? के एल एम एन, एस से ही तो लिखते हो आप। कक्षाओं को आप लिखते हो के एल एम एन से। और कक्षा के अंदर क्या होते हैं? उपकोश। उपकोश को आप लिखते हो एस पी डी एफ से। और उपकोश के अंदर कक्षक, जिन्हें आप वर्गाकार बॉक्स से इस तरीके से दिखाते हो। और कक्षक के अंदर होते हैं इलेक्ट्रॉन। नॉर्मली एक कक्षक के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं? दो इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, ठीक है। इसी तरीके से जब दो परमाणु आपस में संयोग करेंगे तो अणु बनेगा। तो अणुओं में इलेक्ट्रॉन कहाँ रहते हैं, इस चीज को समझाया गया इस सिद्धांत में, molecular orbital theory यानी MOT में समझाया गया कि अणुओं के अंदर भी कुछ ऐसी व्यवस्था होती है। ऐसी व्यवस्था, ऐसी व्यवस्था का मतलब कक्षक वाली व्यवस्था। जिस तरह परमाणुओं में इलेक्ट्रॉन कक्षकों के अंदर होते हैं, यही तो होते हैं इलेक्ट्रॉन इस तरीके से, यदि भरा हुआ है तो दो इलेक्ट्रॉन। इसी तरीके से अणुओं के अंदर भी कक्षक होते हैं, जिन्हें हम कहते हैं आणविक कक्षक। और वे आणविक कक्षक कैसे बनते हैं, कितने प्रकार के होते हैं और उनमें इलेक्ट्रॉनों की व्यवस्था क्या होती है, इस सारी बात को समझाने के लिए ये थ्योरी दी गई है, ठीक है। इसलिए इस थ्योरी का नाम है आण्विक कक्षक सिद्धांत, यानी अणुओं में भी कक्षक होते हैं। जैसे परमाणुओं में कक्षक होते हैं जिनके अंदर इलेक्ट्रॉन हैं, इसी तरीके से अणुओं में भी कक्षक होते हैं, ठीक है। तो समझना स्टार्ट करें। देखो, सबसे पहली बात, हुंड तथा मुलिकन ने सिद्धांत दिया था और क्या बताया था? सबसे पहली बात क्या बताई? जिस प्रकार परमाणु में इलेक्ट्रॉन परमाणु कक्षकों में होते हैं, भाई परमाणु में इलेक्ट्रॉन कहाँ है? कक्षकों के अंदर होते हैं इलेक्ट्रॉन। उसी प्रकार अणु में इलेक्ट्रॉन आणविक कक्षकों में होते हैं। तो जिस तरह परमाणु में परमाणु कक्षक हैं या परमाण्विक कक्षक कह दो, इसी तरह अणुओं में भी कक्षक होते हैं जिन्हें हम कहते हैं आणविक कक्षक। देखो, ये नया शब्द आपको यहाँ सीखने को मिला, नया टर्म आणविक कक्षक, या इसे इंग्लिश में आप कह सकते हो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। अब ये आणविक कक्षक कैसा होता है मैं अभी समझाऊंगा। अभी तो आपने इस बात को समझ लिया कि जिस तरीके से परमाणु में परमाणु कक्षक होते हैं, ठीक इसी तरीके से अणुओं में भी कक्षक होते हैं और उन कक्षकों को हम कहते हैं आणविक कक्षक।
और जिस तरह परमाणु कक्षक में इलेक्ट्रॉन होते हैं ना, तो परमाणुओं के मिलने से जो अणु बनता है उस अणु में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वे आणविक कक्षक में होते हैं। कहाँ होते हैं? आणविक कक्षक में। अब देखो दूसरी बात, आणविक कक्षक भी परमाणविक कक्षकों की तरह दिशात्मक होते हैं। यह शब्द दिशात्मक बार बार आता है और मैं बार बार इसे समझाता हूं कि दिशात्मक या डायरेक्शनल का मतलब क्या है। जहां भी शब्द दिशात्मक आता हो तो आपको समझ जाना चाहिए कि दिशात्मक का मतलब निश्चित ज्यामितीय आकृति, बस, और फालतू की चीज समझने की आवश्यकता नहीं है। जहां भी शब्द दिशात्मक आता है तो आपको समझ जाना चाहिए निश्चित ज्यामितीय आकृति। जब किसी कक्षक की या किसी अणु की या किसी यौगिक की कोई निश्चित ज्यामितीय आकृति होती है तो आपको समझ जाना चाहिए कि उसके अंदर दिशात्मक गुण है, डायरेक्शनल करेक्टर उसके अंदर है। ठीक है, तो आणविक कक्षक भी परमाणविक कक्षकों की तरह दिशात्मक होते हैं। भाई परमाणविक कक्षक आपको पता है कि एस कक्षक की आकृति गोल होती है, पी कक्षक की आकृति डंबल के जैसी होती है माने डमरू जैसी, डी कक्षक की आकृति डबल डंबल जैसी होती है यानी द्वि डमरू जैसी, डी कक्षक की आकृति भी कोई निश्चित आकृति है, भले ही वैज्ञानिकों को अब तक उसका पता ना चला हो। तो जब किसी भी कक्षक की एक निश्चित ज्यामितीय आकृति होती है तभी हम कहते हैं उसे कि वो दिशात्मक है। ठीक है, तो जिस तरीके से आणविक कक्षक ऐसे ही दिशात्मक होते हैं जैसे परमाणविक कक्षक होते हैं, यानी आणविक कक्षकों की भी एक निश्चित ज्यामितीय आकृति होती है। उसके बाद हम बात करेंगे नंबर तीन की। जितने परमाणविक कक्षक आपस में मिलते हैं उतने ही आणविक कक्षक बनते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसकी हमें जरूरत पड़ती है। देखो मैं बताता हूं, मान लो आपके पास एक परमाणु है हाइड्रोजन का, इसके पास एक इलेक्ट्रॉन है, ये दूसरा परमाणु हाइड्रोजन का है, इसके पास भी एक इलेक्ट्रॉन है। तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आप क्या लिखोगे, वन एस वन लिखोगे, और इसका भी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आप वन एस वन लिखोगे। तो एक इसमें आपको पता चल रहा होगा कि एस में एक कक्षक होता है और इलेक्ट्रॉन भी कितना है, एक। इसके भी एस में एक कक्षक और इलेक्ट्रॉन कितना है, एक। तो ये दो परमाणु जब एच और एच आपस में मिलते हैं ना तो एच टू बनता है, पता है आपको। यदि मैं कहूँ कि यार एच टू ऐसे बनेगा, यदि मैं कहूँ एच टू ऐसे बनेगा इस एच और इस एच परमाणु के मिलने से, तो इसका एक परमाणु कक्षक, इसका एक परमाणु कक्षक, दोनों आपस में मिलेंगे, तो दोनों के मिलने से दो ही आणविक कक्षक बनेंगे, एक तो यहाँ बनेगा और एक तो ऊपर बनेगा। देखो एक आणविक कक्षक तो मैं यहाँ बना देता हूँ, ये भी एक आणविक कक्षक है और ये भी एक आणविक कक्षक है। तो यहाँ सिर्फ इतनी बात आपको समझनी है, कितनी बात इतनी समझनी है कि जितने परमाण्विक कक्षक आपस में मिलते हैं उतने ही आणविक कक्षक बनते हैं। कितने परमाण्विक कक्षक हैं? दो। आणविक कक्षक भी कितने बने हैं? दो। समझ में आई ना बात? तो दो ही आणविक कक्षक बने हैं। अगली बात कर रहे चलो, नंबर चार, परमाणु कक्षक एकल केंद्रीय तथा आणविक कक्षक बहुकेंद्रीय होते हैं। ये दो शब्द बच्चों को बहुत खतरनाक लगते हैं। एक तो ये एकल केंद्रीय यानी मोनोसेंट्रिक और बहुकेंद्रीय यानी पॉलीसेंट्रिक। मुझे एक बात बताओ कि परमाणु कक्षक किस में होंगे? परमाणु में होंगे। और परमाणु के कितने नाभिक होते हैं? एक परमाणु का एक ही तो नाभिक होता है, यानी परमाणु का जो कक्षक होगा वो केवल एक ही नाभिक के प्रभाव में होगा या एक ही नाभिक को महसूस करेगा, एक ही नाभिक का प्रभाव उसके ऊपर पड़ेगा। इसलिए परमाणु कक्षक को हमने लिखा है एकल केंद्रीय, क्योंकि परमाणु कक्षक प्रभाव में रहता है केवल एक ही परमाणु के नाभिक के। जबकि यदि आप मतलब इस परमाणु कक्षक की बात करोगे ना, ये तो परमाणु कक्षक है, ये भी परमाणु कक्षक है, तो ये वाला परमाणु कक्षक इस हाइड्रोजन परमाणु के एक नाभिक के प्रभाव में रहेगा, इसलिए परमाणु कक्षक एकल केंद्रीय है। ये वाला परमाणु कक्षक अपने वाले हाइड्रोजन परमाणु के नाभिक के प्रभाव में रहेगा, इसके ऊपर इसके नाभिक का इफेक्ट पड़ेगा, जो आकर्षण बल लगेगा वो इसी के नाभिक का तो लगेगा, इसलिए ये दोनों परमाणु कक्षक ये इसके नाभिक के प्रभाव में और ये इसके नाभिक के प्रभाव में, इसलिए कहा है कि परमाणु कक्षक एकल केंद्रीय होते हैं, परमाणु कक्षक पर केवल एक ही नाभिक का प्रभाव पड़ता है। जबकि आणविक कक्षक, ये आणविक कक्षक है, ये भी आणविक कक्षक है, ये आणविक कक्षक इस परमाणु के नाभिक के प्रभाव को भी महसूस करेगा और इस परमाणु के नाभिक के प्रभाव को भी महसूस करेगा, और ऐसा ही इस आणविक कक्षक के साथ होगा। यानी जो आणविक कक्षक होता है ना, वो उन सभी परमाणुओं के नाभिक के प्रभाव को महसूस करता है जिन परमाणुओं के कक्षकों से मिलकर वो बना है। जैसे ये परमाणु कक्षक दो परमाणुओं से मिलकर बना है, तो इस परमाणु कक्षक सॉरी इस आणविक कक्षक के ऊपर इसका भी प्रभाव होगा और इसके नाभिक का भी प्रभाव होगा। इसलिए कहा गया है आणविक कक्षक बहुकेंद्रीय होते हैं, यानी बहुत सारे केंद्रकों के, बहुत सारे नाभिकों के प्रभाव को महसूस करते हैं। बताओ क्लियर हो रही क्या बात? ये बात आपकी समझ में आनी चाहिए बेटे कि परमाणु कक्षक एकल केंद्रीय होते हैं क्योंकि एक ही नाभिक के प्रभाव में रहते हैं, तथा आणविक कक्षक बहुकेंद्रीय होते हैं क्योंकि बहुत सारे नाभिकों के प्रभाव में रहते हैं। बहुत सारे का मतलब दो भी हो सकता है, तीन भी।
उसके बाद नेक्स्ट नंबर पांच, पांचवी बात हुंड और मुलिकन ने क्या बताई? पांचवी बात बताई, ये बात बहुत ध्यान से समझनी बेटे, पांचवी बात, पांचवी बात इंपॉर्टेंट है बहुत, इसकी बहुत जरूरत पड़ने वाली है हमें आगे। दो परमाणु कक्षकों के मिलने से जो दो आणविक कक्षक बनते हैं, देखो ये दो परमाणु कक्षक आपस में मिले और दो आणविक कक्षक बने, जो दो आणविक कक्षक बनते हैं उनमें से एक की ऊर्जा कम होती है। देखो एक की ऊर्जा कम है, उसे मैंने नीचे बना दिया, जिसे आबंधित आणविक कक्षक कहते हैं। तो ये जो नीचे बना है ना, इसे कहते हैं आबंधित आणविक कक्षक। ध्यान रखना इस बात को। चलो मैं लिख देता हूं, ये जो नीचे बनता है इसे कहते हैं आबंधित आणविक कक्षक। आबंधित, यहां तो दिखाई दे रहा होगा आपको, आबंधित आणविक कक्षक, जिसकी ऊर्जा कम होती है ना भाई। मान लो दो परमाणु कक्षक आपस में जुड़ते हैं, एक ये एक ये, दोनों का संयोग हुआ या अतिव्यापन हुआ या दोनों जुड़े, इनके मिलने से दो ही आणविक कक्षक बनेंगे। जिसकी ऊर्जा कम होगी उसे नीचे बनाते हैं और उसे कहते हैं आबंधित आणविक कक्षक। और जिसकी ऊर्जा ज़्यादा होती है देखो, तथा दूसरे की ऊर्जा अधिक होती है, जिसे प्रति आबंधित आणविक कक्षक कहते हैं। तो ऊपर वाला जिसकी ऊर्जा ज़्यादा है उसे हमने ऊपर बना दिया, इसे कहते हैं प्रति आबंधित, प्रति आबंधित, प्रति आबंधित आणविक कक्षक। आणविक कक्षक को आप अणु कक्षक भी कह सकते हो, ठीक है। तो आपको इस बात का पता होना चाहिए कि दो परमाणु कक्षकों के मिलने से, ये दो परमाणु कक्षक हैं, ये दोनों आपस में मिले, जो दो आणविक कक्षक बनते हैं, दो आणविक कक्षक बने, भाई जितने परमाणु कक्षक आपस में मिलते हैं ना उतने ही आणविक कक्षक बनते हैं। उनमें से एक की ऊर्जा कम होती है, जिसकी ऊर्जा कम है उसे हमने नीचे बना दिया, जिसे क्या कहते हैं, जिसे आबंधित आणविक कक्षक कहते हैं। जिसकी ऊर्जा कम होती है, जिसे नीचे बनाया जाता है, उसे कहते हैं आबंधित आणविक कक्षक। तथा दूसरे की ऊर्जा अधिक होती है, जिसकी ऊर्जा अधिक है उसे ऊपर बनाते हैं और इसे कहते हैं प्रति आबंधित आणविक कक्षक कहते हैं, ठीक है। आबंधित आणविक कक्षक अधिक स्थायी होते हैं। भाई जिसकी ऊर्जा कम है वो तो ज़्यादा स्थायी होगा ही, ये तो बड़ी सिंपल सी बात है। जिसकी ऊर्जा कम होती है वो तो ज़्यादा स्थायी होता ही है। ज़्यादा परेशान, ज़्यादा बेचैन तो वो होता है जिसकी ऊर्जा ज़्यादा हो। जैसे छोटे-छोटे बच्चे होते हैं, वे ज़्यादा बेचैन, ज़्यादा परेशान, ज़्यादा शरारती, ज़्यादा दंगई इसलिए होते हैं क्योंकि उनकी ऊर्जा बहुत ज़्यादा होती है। आदमी की एज जितनी बढ़ती रहती है ना, उसकी शैतानियाँ उतनी कम होती रहती हैं। इसका रीज़न सीधा साधा यही है कि उसका एनर्जी लेवल डाउन होता रहता है, एनर्जी लेवल डाउन, ठीक है। अब देखो जितना एनर्जी लेवल डाउन उतने ही स्टेबिलिटी ज़्यादा है।
अब हम बात करेंगे नंबर छः की। आबंधित कक्षकों को सिग्मा पाई तथा प्रतिआबंधित कक्षकों को सिग्मा स्टार पाई स्टार से प्रदर्शित करते हैं। देखो, जो आबंधित कक्षक होते हैं, आबंधित कक्षकों को तो हम सिग्मा या पाई से लिख सकते हैं। इन्हें तो प्रदर्शित करने के लिए आप या तो सिग्मा या तो पाई का प्रयोग करोगे और इन्हें प्रदर्शित करने के लिए सिग्मा स्टार या पाई स्टार का आप प्रयोग करोगे। अब देखो, अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि चलो ठीक है, यहाँ स्टार नहीं है और यहाँ स्टार लगा दिया, सिग्मा पाई का पता कैसे चलेगा? बहुत आसान है, आपको पता है यदि कहीं सिंगल बॉन्ड बन रहा होगा, यानी केवल एक ही कक्षक एक कक्षक के साथ अतिव्यापन कर रहा होगा, जैसे यहाँ एक कक्षक एक कक्षक के साथ अतिव्यापन करता है तो यहाँ सिग्मा बॉन्ड ही बनेगा। सिंगल बॉन्ड हमेशा सिग्मा होता है। जहाँ कहीं डबल बॉन्ड बनता है वहाँ एक सिग्मा एक पाई होता है, और यदि कहीं ट्रिपल बॉन्ड बनता है तो एक सिग्मा और दो पाई होते हैं। जब मैं इसके एग्जाम्पल समझाऊंगा तो मैं वहाँ बता दूंगा, आपको पता चल जाएगा कि सिग्मा और पाई का कैसे पता चलता है। वैसे तो यही कंसेप्ट है जो यहाँ लिख दिया, ठीक है। उसके बाद नंबर सात, मतलब आपको पता चल गया कि जो आबंधित आणविक कक्षक हैं वो सिग्मा और पाई से लिखे जाते हैं और प्रति आबंधित आणविक कक्षकों को सिग्मा स्टार और पाई स्टार से लिखा जाता है। नंबर सात, आणविक कक्षक की आकृति अतिव्यापन करने वाले परमाणु कक्षकों पर निर्भर करती है। मतलब ये जो आणविक कक्षक हैं इनकी आकृति इस बात पर निर्भर करेगी कि वे कौन से परमाणु कक्षकों के जुड़ने से या मिलने से या संयोग करने से या अतिव्यापन से बने हैं। ठीक है, दोबारा पढ़ता हूं इस लाइन को, देख लो। आणविक कक्षक की आकृति अतिव्यापन करने वाले परमाणु कक्षकों पर निर्भर करती है कि जैसे परमाणु कक्षकों ने अतिव्यापन किया है, आणविक कक्षकों की आकृति उन परमाणुविक कक्षकों के ऊपर निर्भर करेगी कि वे आणविक कक्षक किन परमाणुविक कक्षकों के अतिव्यापन से बने हैं। उसके बाद आते हैं नंबर आठ पर। जिस प्रकार किसी परमाणु के नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन पाए जाने की सबसे अधिक संभावना परमाणु कक्षक द्वारा दी जाती है। देखो, जब हम कक्षक या परमाणु कक्षक की परिभाषा पढ़ रहे थे, वहाँ जब हमने परमाणु की संरचना के बारे में पढ़ा था तो वहाँ एक बात बताई थी कि नाभिक के चारों ओर वो त्रिविम क्षेत्र जिसमें इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की संभावना सबसे अधिक होती है, उस त्रिविम क्षेत्र को हम कहते हैं परमाणु कक्षक। ठीक है, तो परमाणु कक्षक से तो पता चलता है कि वो जो परमाणु है उसके नाभिक के चारों ओर ऐसा कौन सा त्रिविम क्षेत्र है जहां इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की संभावना सबसे ज्यादा है।
उसे हमने कहा था परमाणु कक्षक। देखो दोबारा पढ़ता हूं, जिस प्रकार किसी परमाणु के नाभिक के चारों ओर, परमाणु के नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन पाए जाने की सबसे अधिक संभावना परमाणु कक्षक द्वारा दी जाती है, ठीक उसी प्रकार अणु में आणविक कक्षक द्वारा दी जाती है। तो यदि कोई पूछता है ना कि किसी अणु में इलेक्ट्रॉन पाए जाने की संभावना कहाँ सबसे ज्यादा है, तो अणु में इलेक्ट्रॉन पाए जाने की संभावना जिस त्रिविमीय क्षेत्र में सबसे ज्यादा होती है ना, उस त्रिविमीय क्षेत्र को आप आणविक कक्षक कह सकते हो। जिस तरह परमाणु में आपने परमाणविक कक्षक कहा था, ठीक है। उसके बाद देखते हैं अगला नंबर, सॉरी नंबर नौ, आणविक कक्षकों में इलेक्ट्रॉन का प्रवेश आफबाहु नियम, यानी इलेक्ट्रॉनों का प्रवेश, जैसे हम आफबाहु नियम पढ़ रहे थे ना, आफबाहु नियम में कहा था कि इलेक्ट्रॉनों का प्रवेश ऊर्जा के बढ़ते हुए क्रम में होता है। इसी तरीके से सॉरी तबीयत ठीक नहीं आज कुछ। देखो देखो नोवा पॉइंट यहाँ बीच में से स्टार्ट किया है, बोर्ड पे जगह कम थी इसलिए थ्योरेटिकल पार्ट कुछ ज़्यादा ही था आज। आणविक कक्षकों में इलेक्ट्रॉन का प्रवेश आफबाहु नियम के अनुसार ही होता है, जैसे परमाणविक कक्षकों में होता था। पाउली के अपवर्जन नियम के अनुसार भी होता है तथा हुंड के नियम के अनुसार होता है। ये जो तीन नियम हैं, सॉरी, आणविक कक्षकों में इलेक्ट्रॉन <laughs> भाई देख लो ध्यान से, थोड़ी सी प्रॉब्लम है, तबीयत ठीक नहीं है मेरी, हो जाएगी ठीक धीरे धीरे अपने आप। आणविक कक्षकों में इलेक्ट्रॉन का प्रवेश आफबाहु नियम, मतलब आफबाहु नियम जैसे परमाणु में लगता है ऐसे ही आणविक कक्षकों के लिए भी अप्लाई है, होता है। और पाउली का नियम, पाउली का अपवर्जन नियम भी लगता है आणविक कक्षकों के लिए, तथा हुंड का नियम भी लगता है। इन सभी नियमों के अनुसार ही इलेक्ट्रॉनों का प्रवेश होता है आणविक कक्षकों में, ठीक है। तो ये हमारे पास कुल मिला के नौ पॉइंट हैं MOT के। यदि एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि MOT या मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल सिद्धांत, ऑर्बिटल थ्योरी या आणविक कक्षक सिद्धांत को स्पष्ट करो, केवल इतना क्वेश्चन आता है और एक उदाहरण भी दो, तो आप क्या करोगे, आप इन पॉइंट्स को लिख के आओगे वहां। पॉइंट्स बहुत आसान है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। देखो मैं फास्टली रिपीट कर रहा। हुंड और मुलिकन ने थ्योरी दी थी। पहली बात बताई थी कि जिस प्रकार परमाणु में इलेक्ट्रॉन परमाणु कक्षकों में होते हैं, उसी प्रकार अणु में इलेक्ट्रॉन कहाँ होते हैं, आणविक कक्षकों में होते हैं।
भाई परमाणु के परमाणु कक्षक, और जब दोनों जुड़ के H2 बना लेंगे तो बन जाएंगे आणविक कक्षक, फिर इसमें इलेक्ट्रॉन भरेंगे। ठीक है, तो यदि आप यहाँ आफबाउ नियम से चलते हो तो दो इलेक्ट्रॉन है ना, दो इलेक्ट्रॉन, तो पहले ये भरेगा दो इलेक्ट्रॉनों से। ठीक है, जब ये भर जाएगा तो ऊपर भरेंगे इलेक्ट्रॉन। उसके बाद नंबर दो, आणविक कक्षक भी परमाण्विक कक्षकों की तरह दिशात्मक होते हैं, यानी आणविक कक्षकों की भी एक निश्चित ज्यामितीय आकृति होती है जैसे इनकी थी। नंबर तीन, जितने परमाण्विक कक्षक आपस में मिलते हैं उतने ही आणविक कक्षक बनते हैं। भाई दो परमाण्विक कक्षक आपस में मिले तो दो ही आणविक कक्षक बनेंगे, यदि चार मिलते तो चार बनते। ठीक है, तो जितने परमाण्विक कक्षक आपस में मिलते हैं उतने ही आणविक कक्षक बनते हैं। नंबर चार, परमाणु कक्षक एकल केंद्रीय तथा आणविक कक्षक बहुकेंद्रीय होते हैं। भाई परमाणविक कक्षक तो एकल केंद्रीय होंगे ही क्योंकि परमाणु में एक नाभिक होता है, और आणविक कक्षक बहुकेंद्रीय इसलिए होंगे क्योंकि अणु में तो बहुत सारे नाभिक होते हैं ना, अणु में सभी परमाणुओं के अलग अलग नाभिक हैं, इसलिए लिखा है कि आणविक कक्षक बहुकेंद्रीय होते हैं। नंबर पांच, दो परमाणु कक्षकों के मिलने से जो दो आणविक कक्षक बनते हैं उनमें से एक की ऊर्जा कम होती है जिसे आबंधित आणविक कक्षक कहते हैं। कम ऊर्जा वाला नीचे है आबंधित आणविक कक्षक, तथा दूसरे की ऊर्जा अधिक होती है जिसे प्रति आबंधित आणविक कक्षक कहते हैं। जिसकी ऊर्जा अधिक है उसे ऊपर बनाया, इसे कहते हैं प्रति आबंधित आणविक कक्षक। ठीक है, आबंधित आणविक कक्षक अधिक स्थायी होता है, ये ज्यादा स्थायी होगा जिसकी ऊर्जा कम है, जिसकी ऊर्जा कम होती है वो तो स्थायी होता ही है ज्यादा। नंबर छह, आबंधित कक्षकों को सिग्मा पाई तथा प्रति आबंधित कक्षकों को सिग्मा स्टार पाई स्टार से प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, नंबर सात, आणविक कक्षक की आकृति अतिव्यापन करने वाले परमाणु कक्षकों पर निर्भर करती है कि कैसे परमाणु कक्षकों से मिलकर वो आणविक कक्षक बने हैं। नंबर आठ, जिस प्रकार किसी परमाणु के नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन पाए जाने की सबसे अधिक संभावना परमाणु कक्षक द्वारा दी जाती है, ठीक उसी प्रकार अणु में आणविक कक्षक द्वारा दी जाती है। नंबर नौ, आणविक कक्षकों में इलेक्ट्रॉन का प्रवेश आफबाउ नियम, पाउली के अपवर्जन नियम तथा हुंड के नियम के अनुसार होता है। और ये एक एग्जाम्पल मान के चलो आप, नीचे जो है एक एग्जाम्पल है ये हाइड्रोजन का। ठीक है, इस तरीके से आपको, आपको बताना है। इसके एग्जाम्पल्स मैं और डिटेल में बताऊंगा, ये तो इन पॉइंट्स को समझाने के लिए थोड़ा सा मैंने आपको बता दिया। अब हमारे देश के प्यारे प्यारे बच्चे जल्दी से पोज करके लिखेंगे या स्क्रीनशॉट लेंगे। ले लिया बेटे स्क्रीनशॉट? ठीक है, तो बेटे मुझे उम्मीद है कि आपके समझ में आई होगी थ्योरी या सिद्धांत, आण्विक कक्षक सिद्धांत। बस इसका पूरा निचोड़ ये है कि जिस तरह परमाणु में परमाणु कक्षक होते हैं ना, इसी तरह अणु में होते हैं आणविक कक्षक, और आणविक कक्षक के अंदर होते हैं इलेक्ट्रॉन, वे इलेक्ट्रॉन जो आपस में साझेदारी करते हैं। ठीक है, इस थ्योरी के सारे पॉइंट्स को आपको सीखना है। मेन पॉइंट्स मैंने हाईलाइट कर दिए। एक तो आपको जिनकी ऊर्जा कम है, जिनकी ज़्यादा है, इनके बारे में पता होनी चाहिए, आबंधित आणविक कक्षक और प्रति आबंधित आणविक कक्षक। ठीक है, बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल और एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। एक को सिग्मा पाई से लिखा जाता है और एंटी बॉन्डिंग को लिखा जाता है सिग्मा स्टार पाई स्टार से। इसकी जरूरत पड़ेगी ना अगले लेक्चर में। ठीक है, वैसे दोनों में अंतर मैं आपको कराऊंगा। ठीक है, बस मेहनत और ईमानदारी से पढ़ाई करते रहो और अपने हैंड रिटन नोट्स बनाते रहो जिससे आप फास्ट रिवीजन कर सको। ठीक है, तो thank you very much for watching this video. Okay, bye.